Welcome to your channel creatownworld. दोस्तों, हमारे इस चैनल पर मिलते हैं आपको Renatus wellness and network marketing से रिलेटेड videos. दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और आने वाली लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। साथ ही साथ हमारी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर, और हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं Renatus Wellness के टूथ जेल के बारे में, जिसका नाम है एलोस्टीन। दोस्तों, बहुत ही शानदार, बहुत ही अल्टीमेट रिजल्ट है इस प्रोडक्ट के, एलोस्टीन के, और ये कमाल का काम करता है। दोस्तों, ये हमारे दांतों के लिए कैसे सुरक्षित है और हमारे दांतों को कैसे ये हेल्दी बनाता है, हम बात करेंगे। लेकिन कुछ बेसिक जानते हैं हम अपने दांतों के बारे में। थोड़ा सा हम अपने दांतों की, अपने टीथ की संरचना को जानते हैं, स्ट्रक्चर को समझते हैं। तो दोस्तों, हमारे दांतों का जो स्ट्रक्चर है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, जिसको सबसे जो हमारा हिस्सा हमें दिखाई देता है वो होता है क्राउन, फिर एक हिस्सा नेक और फिर रूट। हमारे इन दांतों को सुरक्षित करने का जो काम करता है वो करता है क्राउन का हिस्सा, यानी इसको, इसके अंदर एक, आ, एक लेयर छुपी होती है जिसको बोलते हैं एनेमल लेयर। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट होती है एनेमल लेयर, और ये सबसे हार्डेस्ट, सबसे कठोर भाग होता है हमारे पूरे शरीर में। हड्डी से भी ज़्यादा मजबूत होता है ये, हड्डी नहीं होती लेकिन हड्डी से कहीं ज़्यादा मजबूत होता है हमारे दांतों का ये एनेमल लेयर। दोस्तों, यही हमारे दांतों को प्रोटेक्ट करके रखता है और यही एनेमल लेयर की वजह से हम खाने को अच्छी तरीके से चबा पाते हैं और इसी से हम, आ, अपनी जो बॉडी में खाना खा रहे हैं, आ, उससे हमारी पाचन क्रिया बेस्ट रहती है क्योंकि हम खाने को चबा पा रहे हैं। दोस्तों, इसके अलावा जो अंदर का भाग है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है और जब सेंसिटिव, सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी हमारे, आ, दांतों के अंदर होती है तो ये जो अंदर का जो हमारा सॉफ्ट पार्ट होता है वहीं से स्टार्टिंग होती है। अब मार्केट के अंदर दोस्तों जितने भी पेस्ट आ रहे हैं आज के समय में, मेरा ध्यान दीजिएगा, मैंने बात करी है पेस्ट की, यानी कि काफ़ी सारे केमिकल्स का यूज करके, काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके एक पेस्ट तैयार किया जाता है जिसको हम टूथपेस्ट बोल बोल देते हैं। और मार्केट के अंदर जो सबसे बड़ा काम किया जाता है और विज्ञापन में भी आपने देखा होगा, तो आपके दांतों को चमकाने की बात करी जाती है दोस्तों। अब ये चमकाने वाला जो मामला है ना, यहीं से आपके दांतों का सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है, क्योंकि उसके लिए उस पेस्ट के अंदर चॉक पाउडर का इस्तेमाल किया जा रहा है, फ्लोराइड का इस्तेमाल किया जा रहा है और अन्य बहुत सारे केमिकल्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी हार्मफुल होते हैं।
दोस्तों, इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आपने अभी तक शायद ध्यान दिया है, नहीं दिया है, मैं नहीं जानता, लेकिन आप अगर घर में मार्केट से लाया हुआ कोई पेस्ट इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक बार गौर दीजिएगा, उसके ऊपर एक वार्निंग लिखी होती है कि आप छः साल से नीचे के बच्चों को इसे किसी फिजिशियन के देख रेख में यूज़ कराएं। कहीं ना कहीं कंपनी को भी पता है कि हमने इसके अंदर एक स्लो पॉइजन डाल दिया है जो हमारी बॉडी को धीरे धीरे इफ़ेक्ट करता है। दोस्तों, इसके अंदर डाला गया फ्लोराइड जो झाग ज़्यादा पैदा करने के लिए और दांतों को चमकाने के लिए डाला जाता है, आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि हमारी बॉडी में ये फ्लोराइड कैंसर तक पैदा कर देता है। दोस्तों, आपने काफ़ी बार ये सुना होगा कि बहुत सारे लोग हैं जिसने जीवन में किसी प्रकार का कोई गलत चीज़ें नहीं खाई, लाइक स्मोकिंग नहीं करी है, अल्कोहल नहीं लिया है, कोई गुटखा, कोई ऐसी चीज़ें नहीं खाई हैं जिससे आ, उनके दांतों को नुकसान पहुंचे, लेकिन फिर भी पता चलता है उस व्यक्ति को माउथ कैंसर हो गया, आंतों का कैंसर हो गया, पेनक्रियाज कैंसर हो गया। ये सारी चीज़ें आपकी फ्लोराइड से इफेक्ट हो रही है दोस्तों। आपका यूरिन कैंसर होने की पूरी संभावना रहती है, Immunity सिस्टम बहुत कमज़ोर हो जाता है, आईक्यू लेवल बहुत कमज़ोर हो जाता है, डायरिया की शिकायत हो सकती है, अर्थराइटिस की शिकायत हो, तो हो सकती है दोस्तों। और ये आपके दांतों को कलरलेस भी कर देता है। बहुत ज़्यादा डैमेजिंग होती है फ्लोराइड से, लेकिन जब हम लगातार इसका सेवन करते हैं तो हमें धीरे धीरे इन चीज़ों का पता लग पाता है। दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में अपने दांतों को और अपने अपनी बॉडी को इस खतरनाक जहर से बचाना चाहते हैं तो इस्तेमाल करिए हमारा ज़बरदस्त टूथ जेल जिसका नाम है एलोस्टीन। इसके अंदर एलोवेरा और मैंगोस्टीन के कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन से इसको तैयार किया गया है दोस्तों। एलोवेरा इस धरती के ऊपर सबसे गुणकारी पौधा माना जाता है और इसमें सबसे बेस्ट क्वालिटी होती क्वालिटी होती है एलो बारबा डेंसी मिलर की, जो हमारे इस टूथ जेल में डाला गया है। दोस्तों, इसके अंदर दो प्रॉपर्टी बहुत ही ज़बरदस्त पाई जाती हैं, जिसमें एक है लिग्निन एंड सेकंड है सैपोनिन। लिग्निन सबसे फास्टेस्ट कैरियर होता है किसी भी प्रकार के न्यूट्रिएंट को आपकी बॉडी में ले जाने का। एक बस का काम करता है, कहते हैं ना, बस में बिठाकर न्यूट्रिएंट को आपकी कोशिकाओं तक पहुंचाने का सबसे तेज तरीका है लिग्निन। तो जैसे ही आप हमारे इस पेस्ट का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी दांतों की नहीं, ये आपकी मसूड़ों की सुरक्षा करता है। इसका इस्तेमाल करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। और सैपोनिन एक बहुत ही ज़बरदस्त Natural क्लिंजर माना जाता है दोस्तों।
इसके अलावा इसके अंदर मौजूद मैंगोस्टीन एंटी बैक्टीरियल है, एंटी इन्फेक्शन है और किसी प्रकार का कोई भी इन्फेक्शन या कोई ऐसी डैमेजिंग आपके दांतों के अंदर हो रही है तो मैंगोस्टीन उसको क्लियर करने में, उसको प्रोटेक्ट करने में बहुत ही ज़बरदस्त कारगर है। इसका जो छिलका है इसके अंदर बहुत ज़्यादा गुण पाए जाते हैं दोस्तों। तो इतना ज़बरदस्त पेस्ट है और इसका जो इस्तेमाल जब आप करेंगे दोस्तों तो एक अलग ही फीलिंग आपको आने वाली है। आपको लगेगा कि यस, अब कुछ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, आपको एक यूनिक, एक अच्छी फीलिंग आने वाली है। दांतों पर इस्तेमाल करने का सही तरीका मैं आपको बता देता हूं। जब आप एलोस्टीन का इस्तेमाल करें तो सबसे पहले आप उसको अपनी उंगली पर लें और अच्छे से अपने मसूड़ों पर इसको रब करें, इसकी मालिश करें और तकरीबन पाँच से दस मिनट आप इसको छोड़ सकते हैं, इसी तरीके से छोड़ सकते हैं। जब आप ऐसा करेंगे तो इसके अंदर मौजूद गुणकारी तत्व आपके मसूड़ों से सारी गंदगी बाहर कर देंगे और देन आप पानी से, हल्के से पानी से उसको आ, कुल्ला कर सकते हैं। देन उसके बाद ब्रश पे लीजिए और हल्का सा पेस्ट आपको लेना है, बहुत ज़्यादा इसका क्वांटिटी नहीं लेनी होती है, बहुत कम में ही आपका काम चलने वाला है दोस्तों। और ब्रश पर लेकर बहुत हल्के हाथों से आप, आप थोड़ा सा इसको रब कर सक कर सकते हैं अपने दांतों को, वहाँ से क्या होगा, आपकी पूरी गंदगी बाहर आ जाती है। तो ये सही तरीका है और मालिश अपनी मसूड़ों की इस टूथ जेल से आपको करनी है। देन आपको बहुत अच्छे इफेक्ट देखने के लिए मिलेंगे, बहुत अच्छे बेनिफिट आपको देखने के लिए मिलेंगे। और मैं बता देता हूँ, देखिए ये पेस्ट कमाल का है। आपके घर में अगर ये पेस्ट रखा हुआ है तो मान सकते हैं कि एक छोटा मोटा डॉक्टर आपके घर में किसी प्रकार की कोई भी समस्या हो रही है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मसूड़ों में खून आ रहा है तो उसकी मालिश करें। दांतों में ठंडा गर्म पारिया कीड़े हैं तो रात को लगाकर सो जाएं, पहले अच्छी तरीके से कुल्ला करें और रात को लगाकर इसको सो जाएं तो सुबह तक आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलने वाला है। मुंह के छाले हो रहे हैं तो प्रभावित जगह पर लगाएं। मुंह से दुर्गंध आ रही है तो उसका मंजन करें। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो अपने होठों पर रात को लगाकर सो जाएं तो उसका जो कालापन है आपके होठों का वो ख़त्म हो जाएगा। खांसी है तो गले के अंदर लगाएं। सिर में दर्द है तो इसको सिर पर लगाएं। सर्दी है तो गर्म पानी में डालकर उसकी भाप आप ले सकते हैं। आपके अगर मुहासे हो रहे हैं तो उस मुहासों पर ऐसे बाहर से अप्लाई कर सकते हैं। किसी कीड़े ने, मधुमक्खी ने आपके काट लिया है तो उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। त्वचा अगर कहीं से जल गई है, आपके फफोले पड़ रहे हैं या छाले पड़ रहे हैं, वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पैरों की एड़ियों को ठीक करने के लिए, उसकी दरारों को भरने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पैरों में खुजली हो रही है उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पाइल्स में मस्सों की समस्या हो जाती है तो उस मस्सों पर भी इसे अप्लाई किया जा सकता है। त्वचा में कहीं भी मस्से हो रहे हैं वहाँ पर भी इसे अप्लाई किया जा सकता है। रात को लगाकर सो जाएं, सुबह तक उम्मीद रहती है कि छाले जो है वो मस्से जो है वो कट कर गिरने की पूरी उम्मीद रहती है। इस तरीके से अगर आपके पेट में भी दर्द हो रहा है तो आप इसे थोड़ा सा पानी में घोलकर पी सकते हैं तो आपको बहुत अच्छा आराम मिलने वाला है दोस्तों। ऐसा कमाल का शानदार ये आपका एलो Aloesteen tooth gel है हमारा। दोस्तों अभी तक आपने इसका इस्तेमाल नहीं किया है। बहुत सारे लोग हैं जो हमारे फर्स्ट प्रोडक्ट Renatus nova को ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन मैं अभी तक इस वीडियो को नहीं बना पा रहा था क्योंकि मैं अभी तक इसका इस्तेमाल कर रहा था। एक से डेढ़ महीने मैंने इसका इस्तेमाल किया है, देन मुझे एक अच्छी ज़बरदस्त फीलिंग आ रही है और मुझे बहुत ज़बरदस्त ये पेस्ट सॉरी टूथ जेल, देखिए आदत पड़ चुकी है हमें भी पेस्ट कहने की, तो टूथ जेल हमें बहुत बढ़िया लगा है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल करें और मेरी तरफ से आप सभी के लिए एक ऑफ़र है कि यदि आप हमारे साथ एल Renatus nova का टेन बोटल्स का ऑर्डर लगाते हैं तो हमारी तरफ से एक टूथ जेल आपको फर्स्ट ऑर्डर पर फ्री मिलने वाला है। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद लास्ट तक मुझे सुनने के लिए। इसी तरीके से और बहुत सारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी।